पर तेन नमस्ते कैसे हैं आप क्या आप भी इसी तरीके से पड़ते हैं आप पड़ते हैं तो जो आप पड़ेगे उसे कभी भी एबजोर्ब नहीं करता लिए आपको पता हैं आपके हाथ पर जो Venus की lines होती है वो लेटीव ही होती है बिल्कुल ऐसे जिसे अभी मैं लेटीगे हैं और जो Jupiter की लाइन होती है वो ऐसे होती है कि जब आप बिल्कुल सीधे बैठें तो स्ट्रेट लाइन्स Jupiter, लाइन लाइन्स Venus इसे लिए जब आप पढ़ाई कर रहे हो पढ़ने का काम हो लेट कर करेंगे तो कभी माइंड अब्सॉब करेगा हैं जितने सीधे बैठेंगे, जितनी आपकी स्पाइन सीधी होगी उतनी ही ज़्यादा जल्दी आपके माइंड में डाउनलोडिंग होगी जो भी आप पढ़ रहे हैं उसकी या जो भी आप सुन रहे हैं उसकी तो अगर मज़े की चीज है तो लेटके पढ़िए और अगर याद करने की चीज है तो बैटके पढ़िए अपने बच्चों को यही टिप जरूर बताईएगा और फिर उनके अंदर डिफरिंस देखिएगा